हेलो गाइस, आज हम कुर्ती फिट करने वाले हैं। आप देख ही सकते हो कि ये कुर्ती कितनी ज़्यादा ढीली है। अब हम फिट करने वाले हैं, कम से कम 10 इंच तक हम फिट करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये कुर्ती है। ये जो कुर्ती है इसकी जो चौड़ाई है वो कम से कम 40 इंच के समथिंग थी। देखिए इस तरह से कुर्ती को हमें उल्टा रखना है मशीन पर। गाइस पहले हमें अच्छे से कुर्ती की मेजरमेंट ले लेनी है कि कुर्ती की फ़िटिंग कितनी है और हमारी फ़िटिंग कितनी है, हम हमारे हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैं कुर्ती को गिन लूँगी, यानी कि बी बीस की इसकी फ़िटिंग आ रही है, यानी कि अगर हम पूरा गिने तो चालीस तक इसकी फ़िटिंग है, लेकिन हमें इतनी चालीस की ज़रूरत नहीं है, कम से कम आठ से दस इंच हम फिट करने वाले हैं। देखिए मेरी जो फिटिंग है वो तीस की है, लेकिन ये देखिए इस तरह से मैं सोलह का लूँगी, यानी कि सोलह और सोलह बत्तीस, क्योंकि मुझे इतने तीस की फ़िटिंग ज़्यादा फिट टॉप अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैं बत्तीस की फ़िटिंग लूँगी। मैंने एक साइड में दो इंच की इस तरह से निशान लगा लिया है और दूसरे साइड पर भी दो इंच के इस तरह से निशान लगा लूँगी अच्छे से। जो हमारा कमर वाला एरिया होता है उसे हम इस तरह से सेवन इंच पे निशान लगा लेंगे अच्छे से और दोनों भागों को आपस में मिला लेंगे। जो सीने वाला हमारा निशान था और कमर वाला निशान था वो मैंने आपस में मिला लिया है और कमर से नीचे की ओर इस तरह से मैंने निशान लगा ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से सेवन पे निशान लगा लेंगे। ये जो हमारा आर्मोल है वो सेवन का रहेगा। ये जो आपके एरिया है राउंड वाला वो आपके हिसाब से आप ले सकते हो, चार का या फिर पाँच का आ सकता है ये। ये देखिए इस तरह से हमारा सेप बन के रेडी हो गया है। हम अभी सिलाई लगा लेंगे। दूसरी तरफ भी सेम जैसे हमने एक साइड पे निशान लगाया है सेम उसी तरह से वही प्रोसेस के थ्रू हम दूसरे तरफ भी निशान लगा लेंगे। ये जो रेडीमेड टॉप होते हैं ना, उनके जो चौक होते हैं वो ज़्यादा बड़े-बड़े होते हैं, जो हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं होते हैं। लेकिन अगर वापस हम चौक को भी हम करने लग गए, फिर से निकाल के काट के ठीक करने लग गए, तो ऐसे में तो पूरी कुर्ती ही फिर से बनानी पड़ेंगी। इसलिए हम चौक को कुछ भी नहीं करेंगे, हम सिर्फ ऊपर की ओर फिट करेंगे। ये देखिए इस तरह से हम अच्छे से आस्तीन से होते हुए, कमर से होते हुए नीचे की ओर आएंगे। इस तरह से, इस तरह से हम चौक के साइड में आ जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमें कम से कम दो से तीन सिलाई लगाना है। मैं डबल सिलाई इस तरह से लगा लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने डबल सिलाई लगा ली है। आप आपके हिसाब से फिटिंग ले सकते हो। मैंने सोलह सोलह बत्तीस इस तरह से फिटिंग ली है। आप तीस की पैंतीस के आपके हिसाब से ले सकते हो, कुछ इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमें कपड़े को कट कर लेना है और हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं ताकि जो हमारा कमर वाला शेप का एरिया है वो अच्छा लगे। तो ये देखिए मैं छोटे-छोटे कट्स लगा लूँगी। इस तरह से हमें छोटे-छोटे कट्स सब लगाना है नीचे तक, ऊपर से नीचे तक, आस्तीन से लेते हुए, कमर से लेते हुए चौक तक हमें इस तरह से कट्स लगाना है ताकि जो भी हमने सिलाई लगाई है वो अच्छे से परफेक्ट आए और हमारा जो कमर वाला एरिया है वो अच्छे से दिखे। तो ये देखिए मैंने कट्स लगा लिए है, फटाफट पहन के बता देती हूँ आपको। अगर मेरा ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो मुझे एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं आपका कमेंट का वेट करूँगी। Thank you for watching guys, bye.